पिछले नौ महिने में साइदी कोई ऐसा गाउं और पंचायत में गया हूँ जहाँ पर लोगों ने ये नौ बताया हो कि शिक्षा बेवस्था यहां पूरी तरीके से ध्वस्थ है मेरा अपना मानना है कि नितीश कुमार जैसे पढ़े लिखे व्यक्ति के मुख्यमंत्री रहते हुए बिहार में शिक्षा बेवस्था का ध्वस्थ हो जाना उनके 17 साल के शासन काल का सबसे बड़ा काला अध्याय है ऐसा इसलिए कि मान लीजे कि सड़क यहां टूटी हुई है कल होकर अच्छी सरकार आ जाएगी तो सड़क बन सकती है लेकिन अगर कल होकर अच्छी सरकार आ भी जाए तो जो दो पीढ़िया इन धुस्थ शिक्षा बेवस्था से पढ़के निकले अनपढ़ रह गए अब जीवन भर वो पढ़े लिखे समाज की बराबरी नहीं कर सकते, बिहार में जो शिक्षा की हालत है, कई लोगों को लगता है कि यहां पर शिक्षकों की गुरवत्ता की वज़ा से यह परिसानी है, यह समस्या का एक मात्र पहलू नहीं है, छोटा सा पहलू है, शिक्षकों की ग शिक्षा नेती बनाने के चक्कर में, सरकार ने पिछले 5-10 सालों में इस्कूलों में पढ़ाई हो रही है कि नहीं शिक्षक हैं कि नहीं इसकी चिंता नहीं की, हर गाव, हर पंचायत में बिध्याले खोल दिये गए, जहां नहीं खोले गए वहां बिध्याले को उत्क्रमि बिद्याले और नियोजित शिक्षकों के आधार पर चल रहा है न कहीं नियमित सिक्षक है न नियमित कोई बिद्याले है जो मद्य बिद्याले था उसी को उसी बिद्याले बना दिया जो प्रात्मिक था उसको मद्य बना दिया नतीजा यह हुआ कि जहां पर स्कूलों के बिल और सिर्फ ये स्कूली शिक्षा की बयात नहीं है। कॉलेज की शिक्षा की बयालत यहां बिहार में वही है। जिन लोगों को भी लगता है कि बिहार में शिक्षा ब्यवस्ता सिर्फ नियोजित शिक्षकों की वज़ाद से खराब है। उनको बिहार में कॉलेज में होने वाली पढ़ाई को ध्यान में देना चाहिए। बिहार के जो कॉलेज है वो तो नियोजित सिख्षक नहीं चला रहे हैं। पत्ना साइंस कॉलेज, पत्ना कॉलेज, लंगट सिंक कॉलेज, जो भी पहले कि यहां प्रशिद्ध कॉलेज रहे हैं, किसी कॉलेज में भी पढ़ाई नहीं हो रही है, एक लाइम अगर मैं कहूं, तो मेरा नौ महिने कानभव ये है, कि यहां इस्कूलों की जो अधारना है, स्कूल से खिचड़ी बट रहा है कॉलेज से डिगरी बट रहा है पढ़ाई दोनों में कहीं नहीं हो रहा है